हेलो, राधे राधे, आप सब कैसे हैं? मैं आशा करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। रोज़मर्रा के काम जो आपके आसान बना दे, बस ऐसी ही कुछ खास टिप्स लेकर के आई हूँ जो आपको बहुत ही पसंद आएगी, जिससे आपका समय और पैसा दोनों बचेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मेरी पहली टिप यहाँ पर है प्लास्टिक के कंटेनर की कैप लेकर के। अक्सर क्या होता है, हम लोग मार्केट वगैरह से रसगुल्ला या सब्ज़ी वगैरह कुछ लेकर के आते हैं तो इस तरह के प्लास्टिक के ढक्कन हम लोग के पास बच जाते हैं और उनका बॉक्स तो टूट जाता है, लेकिन जो इसके जो ढक्कन होते हैं वो बेकार पड़े रहते हैं। तो इसका भी यूज़ हम लोग अपने किचन में बहुत ही अच्छे से कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए, मैंने किचन में ही जिसमें हम लोग खाना वगैरह खाते हैं तो इस कटोरी का यूज़ किया है। तो इस कटोरी में बहुत ही अच्छे से ढक्कन फिक्स हो गया है, तो ये भी हम लोग का एक बहुत ही अच्छा सा बॉक्स बन करके तैयार हो गया है। तो आपके पास इस तरह का कोई भी ढक्कन पड़ा हो तो आप इसको इससे बेकार मत समझिए, इसको किसी भी कटोरी में अच्छे से अटैच करके देखिए। अगर ये फिक्स होता है तो ये आपका एक छोटा सा बॉक्स बन करके तैयार हो जाएगा। आप इसमें कोई भी छोटी मोटी चीजें या कोई सब्जी वगैरह जब थोड़ी बच जाती है इसमें बहुत ही अच्छे से रख सकते हैं। इससे क्या होगा, हम लोग के जो बेकार पड़े हुए ढक्कन है ना उसका भी यूज हो जाएगा और जो थोड़ी बहुत चीजें हम लोग इधर उधर रखते हैं इसमें बहुत ही अच्छे से फिक्स भी हो जाएगा। ये चीजें आप रखेंगी तो बिल्कुल गिरेगी भी नहीं। तो ये बहुत ही यूजफुल आइडिया है, तो ट्राई जरूर करिएगा। अगली टिप मेरी यहाँ पर सोयाबीन को लेकर के है। मौसम चेंज हो रहा है और इस तरह की जो चीजें होती हैं बहुत ही जल्दी से मॉइस्चर ले लेती हैं। तो सोयाबीन क्या होता है, इस सोयाबीन जब मॉइस्चर ले लेती है तो ये सॉफ्ट हो जाती है। इसकी फिर हम लोग कोई सब्जी बनाए या मंचूरियन कुछ भी बनाते हैं तो ये सॉफ्ट होने की वजह से इसमें स्वाद नहीं आता और ये खराब भी बहुत जल्दी हो जाती है। तो इस सोयाबीन को हम लोग कैसे बचाएं, आपको क्या करना है, आप थोड़ा सा चावल जो घर में खाने में यूज करती हैं, बस थोड़ा सा चावल लीजिए, आपको डाल देना है। आप चाहे तो चावल को टिश्यू पेपर में अच्छे से लपेट करके भी डाल सकते हैं। चावल बहुत ही अच्छे से नमी को एब्जॉर्ब कर लेगा। जितनी नमी सोयाबीन में आ गई है पूरी तरह से खत्म हो गई है। तो आप इस टिप को ट्राई करेंगी तो आप सोयाबीन फिर चाहे जैसे भी रखें इसमें बिल्कुल भी नमी नहीं आएगी। जो भी नमी होगी वो पूरी तरह से चावल सोख लेगा। तो ये बहुत ही यूजफुल आइडिया है। इस तरह से सोयाबीन खराब भी नहीं होगी और काफी लंबे समय तक चलेगी भी। तो ट्राई जरूर करिएगा। अगली टिप मेरी यहाँ पे ताला और चाबी को लेकर के है। अक्सर जब हम लोग कहीं घूमने जाते हैं, बाहर कहीं दो तीन दिन के लिए गए सफर में, तो इस तरह से हम लोग अच्छे से ताला लगा करके जाते हैं और चाबी क्या करते हैं अपने बैग में डाल लेते हैं। लेकिन ऐसा होता है ना कभी-कभी कि चाबी गुम हो जाती है, हम लोग के हाथ से गिर जाती है, बहुत चीजें ऐसी हो जाती हैं। और फिर लौट के जब हम लोग आते हैं, जब ताला खोलते हैं तो आसानी से मतलब चाबी नहीं होगी तो कैसे खोल सकते। फिर हम लोग को क्या होता है कि लॉक को तोड़वाना पड़ता है, जिससे बहुत ज्यादा पैसा भी खर्च होता है। तो आपके लिए बस एक छोटा सा जुगाड़, एक आइडिया लेकर के आई हूँ। आपको क्या करना है, घर में आपका कोई भी थोड़ा बहुत साबुन बचा हो तो आप उसको ले लीजिए और जो भी चाबी आपकी लॉकर की जरूरी चाबी है, आप सफर में जाते समय बैग में रख लेती हैं, तो आप एक काम और करें, इस तरह से आपको चाबी का एक निशान ले लेना है। ये तो आपने कई बार देखा होगा पिक्चर में और सीरियल वगैरह में, तो आप बस इसी ट्रिक का यूज करिए। इस तरह से आप साबुन का एक निशान चाबी का एक निशान साबुन में अच्छे से बना लीजिए। और फिर आप क्या करिए, इस साबुन को अपने बैग में रख लीजिए। इससे क्या होगा, आप चाबी तो रखेंगे, साबुन भी आपके पास रहेगा, निशान अच्छे से बने रहेगा। अगर आपके धोखे से भी चाबी गुम हो जाती है तो आप इजीली बहुत ही आराम से जा करके इस चाबी को दोबारा बनवा सकते हैं, जिससे हम लोग का काफ़ी पैसा भी नहीं खर्च होगा। तो इससे क्या होगा, इस तरह से चाबी के अच्छे से निशान लेने के बाद आप बेफिक्र हो जाइए, साबुन को आप डाल लीजिए किसी भी किसी भी चीज़ में करके बैग में, फिर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। जो पैसा हम लोग का ज़्यादा खर्च होगा, लॉक तोड़वाने में काफ़ी पैसे खर्च हो जाते हैं तो वो नहीं होंगे। तो ये भी बहुत ही यूजफुल आइडिया है, तो ट्राई ज़रूर करिएगा। मेरी अगली टिप यहाँ पर कुकर के ढक्कन को लेकर के है। अक्सर हम लोग कुकर के ढक्कन को बहुत ही अच्छे से यूज़ करते हैं, खाना भी बनाते हैं, लेकिन क्या होता है कुछ समय में जो इसका जो हैंडल होता है वो ढीली होने लगता है, लूज हो जाता है। हम लोग क्या करते हैं, बार बार उसको कसते हैं, टाइट करते हैं, फिर भी वो कुछ दिन में लूज हो जाता है। तो ऐसा हम लोग क्या करें जिससे हमेशा के लिए अच्छे से फिक्स हो जाए, हम लोग को कहीं बाहर भी ना जाना पड़े कि इसको सही करवाना पड़े। आप एक काम करिए, आप पहले पेचकस से इसको बहुत ही अच्छे से निकाल लीजिए हैंडल को, फिर बहुत ही अच्छे से इसको फिक्स करना है। तो हम लोग एक तरीका यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे फिक्स करने से, जिससे बहुत ही अच्छे से अटैच हो जाएगा। रोज रोज की हम लोग की जो प्रॉब्लम होती है हैंडल हिलने की, वो भी पूरी तरह से खत्म हो जाएगी। आप एक काम करिए, जो भी हम लोग घर में लहसुन खाने वाला यूज़ करते हैं, तो बस आपको यहाँ पे लेना है लहसुन का जो पतला छिलका होता है ना, बस आपको इसी को लेना है। देखिए, अगर हम लोग ऐसे कोई पॉलीथीन और या कोई कपड़ा पेच में लपेट के तब ऐसे हैंडल लगाते हैं, कसते हैं, तो वो अच्छे से अटैच भी नहीं होगा और जो तीली की जो कील की चूड़ी है वो भी मर जाएगी। तो आपको क्या करना है, इस तरह से लहसुन के छिलके को अच्छे से इस पेच में लपेट देना है। तो पेट पेच में लपेटने के बाद फिर आप जब इसको फिक्स करेंगे ना, तो आप देखिएगा कितने अच्छे से ये टाइटली फिक्स हो, फिक्स होगा और बिल्कुल भी बार बार लूज नहीं होगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने अच्छे से पेचकस से इसको लगा रही हूँ। आप देखेंगे जो एक्स्ट्रा जो छिलका होता है लहसुन का वो अलग हो जाएगा और जितना उसको लेना है वो उतना ही ले लेगा, अच्छे से फिक्स भी हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक्स्ट्रा जो लहसुन का छिलका होता है मैंने इसको निकाल दिया। अब यहाँ पर देखिए बहुत ही अच्छे से हम लोग का हैंडल टाइट हो गया। अब रोज रोज की हम लोग की प्रॉब्लम खत्म हो गई। तो इस तरह से जुगाड़ करके हम लोग बहुत ही अच्छे से छोटे मोटे कामों को घर में ही ठीक कर सकते हैं। अगर यही चीज़ हम लोग मार्केट में जाके ठीक कराते हैं तो वो ज़्यादा पैसे भी ले लेता है, हम लोग के पैसे भी काफ़ी खर्च होते हैं। तो इस तरह इस ट्रिक का यूज़ करके आप अपने काफ़ी पैसे बचा सकते हैं और समय भी। तो इस ट्रिक का यूज़ ज़रूर करिएगा, बहुत ही यूज़फुल आइडिया है। अगली टिप मेरे यहाँ पर प्रेस को लेकर के, अक्सर जब हम लोग प्रेस वगैरह कर लेते हैं तो क्या करते हैं, जो इसकी लीड होती है वो बहुत ही अच्छे से लपेट किस तरह से लगते हैं। अच्छे से लपेटने के बाद भी क्या होता है, ये लूज होकर बार बार खुलने लगता है, गिरने लगता है। हम लोग सोचते हैं इसको कैसे रखें जिससे बहुत ही अच्छे से फिक्स रहे। तो बस आपको क्या करना है, अच्छे से इस तरह से जो तार होता है प्रेस का, इसको इस तरह से लपेट दीजिए। फिर आप कोई भी एक रबड़ बैंड लीजिए। तो यहाँ पे थोड़ी सी मैंने मोटी रबड़ बैंड ली, इस तरह से लपेटा और अब इसका दूसरा छोर आपको इस तरह से प्लग में अटैच कर देना है। बहुत ही सिंपल सा तरीका है। बस आप चाहे इसको ऐसे ही छोड़ दीजिए या इस तरह इसके अंदर डाल दीजिए, बिल्कुल भी इधर उधर गिरेगा नहीं, बिल्कुल फिक्स रहेगा। जब भी आपको प्रेस करने करना हो बस इजिली आप रबड़ बैंड को निकाल दीजिए और अच्छे से प्रेस भी करिए। ये देखिए बहुत ही अच्छे से फिक्स हो गया। आप इसको ऐसे रखिए या जैसे भी आपका मन हो इसको बॉक्स में रख दीजिए। तो ये सब तरीके से बिल्कुल फिक्स होगा, बार बार खुलेगा नहीं।
अगली टिप मेरी यहाँ पर भिंडी को लेकर के है। भिंडी सभी को बहुत पसंद है, लेकिन इसको काटना बहुत ही झंझट का काम है। हम लोग क्या करते हैं, मार्केट से जब भिंडी लाते हैं, इसको एक एक करके काटते हैं ताकि अच्छे से देख सकें कि कट भी जाए फटाफट हम लोग का काम भी हो जाए। लेकिन जब जल्दी होती है, हम लोग को यही काम जल्दी जल्दी करना होता है, हम लोग सोचते हैं कोई ऐसा आदमी है जो फटाफट भिंडी काट दे, लेकिन काम तो हम ही लोगों को अकेले करना है। तो इसके लिए बहुत ही अच्छा जुगाड़ लेकर के आई हूँ। आपको क्या करना है, भिंडी को आपको इस तरह से ले लेना है। तो यहाँ पे देखिए करीबन आठ दस भिंडी मैंने ले ली है इकट्ठा हाथ में। उसके बाद आपको लेना है रबड़ बैंड। रबड़ बैंड आपको अच्छे से फिक्स कर देना है। तो यहाँ पे देखिए मैं एक रबड़ बैंड लगा रही हूँ, आप चाहे तो यहाँ पे दो लगा सकती हैं। अगर ज़्यादा बड़ी भिंडी हो तो यहाँ पे देखिए मैंने एक रबड़ बैंड लगाई है। बस अब एक साथ देखिए आठ से दस भिंडी हम लोग की फटाफट कट रही है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। जो भिंडी काटने में हम लोग को 10 से 15 मिनट लगते थे, वही भिंडी हम लोग सिर्फ एक रबड़ बैंड की हेल्प से फटाफट पाँच ही मिनट में काट लेंगे। तो ये बहुत ही यूनिक आइडिया है। तो यहाँ पर देखिए जब आपको देखिए थोड़ा सा कट गया, आप रबड़ बैंड का थोड़ा सा पीछे करिए और फटाफट और काट लीजिए। यहाँ पे देखिए मैंने फिर से आठ दस भिंडी ले ली है, उसको फिर से काटा है अच्छे से। तो इस तरह से हम लोग के काम तो आसान हो जाएंगे, हम लोग के पास समय भी काफ़ी बच जाएगा और किचन भी किचन के काम भी सारे फटाफट हो जाएंगे। तो इस टिप का जब आप ट्राई करेंगे ना तो आप भिंडी फटाफट काट लेंगी, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। तो ये बहुत ही यूजफुल आइडिया है, तो ट्राई ज़रूर करके देखिएगा। यहीं पे मैं अपनी वीडियो का एंड भी करती हूँ। मेरी कोई भी टिप आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ उसे लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मेरी कौन सी टिप आपको सबसे ज़्यादा पसंद आ रही है। आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। यहीं पे अपनी वीडियो का एंड भी करती हूँ। Okay bye.